आज मैं आपको महागुरु चाणक्य का एक ऐसा किस्सा सुनाने जा रहा हूँ जो आपको ये बताएगा कि कोई समस्या या परेशानी आए तो उससे कैसे निपटे। एक बार महागुरु चाणक्य किसी रास्ते से जा रहे थे और उनके पैरों पर एक कांटा पड़ गया। कांटा महागुरु चाणक्य के पैर में चुभ गया और उनके पैर से खून निकलने लगा। आसपास के लोगों को लगा कि महागुरु को गुस्सा आ जाएगा, लेकिन महागुरु चाणक्य ने किसी से कुछ नहीं कहा, बल्कि वो झुके और झुककर अपने पैर से कांटा निकाल दिया और उस कांटे को एक तरफ कोने में फेंक दिया। उसके बाद महागुरु चाणक्य रुके नहीं, बल्कि उन्होंने पास की दुकान से एक गिलास लस्सी खरीदी और पूरी लस्सी उस कांटे वाली झाड़ी पर डाल दी जिसका कांटा उनके पैरों में चुभा था। ये देखकर महागुरु चाणक्य के शिष्य कंफ्यूज हो गए, तो उन्होंने गुरुजी से इस बात का मतलब पूछा। गुरुजी ने जवाब देते हुए कहा कि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके साथ क्या हुआ, लेकिन आपने उस कंडीशन में क्या करा इस बात से फर्क पड़ता है, और यही बात सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। महागुरु चाणक्य ने अपनी बात को और ज़्यादा समझाते हुए कहा कि जो कांटा उनके पैरों में चुभ गया था वो सिर्फ समस्या थी, और उन्होंने उस कांटे को भला बुरा कहने के बजाय उस समस्या को जड़ से खत्म करना ठीक समझा, और इसीलिए उन्होंने उस कांटे की झाड़ी पर मीठी लस्सी डाल दी। अब शक्कर और दही की वजह से बहुत सारी चींटियाँ आएंगी, उस कांटे वाली झाड़ी की जड़ों को पूरी तरह से खत्म कर देंगी और वो झाड़ी कभी पेड़ नहीं बन पाएगी और ना ही उसमें और नए कांटे आएंगे जो किसी के पैरों में चुभ सकें। दोस्तों, महागुरु चाणक्य की इस टीचिंग को गहराई से समझने की कोशिश करिए। जब आपके सामने कोई समस्या आए तो उस समस्या को भला बुरा मत बोलिए, आप उस समस्या के कारण का पता लगाइए और फिर ऐसे एक्शन लीजिए कि ज़िंदगी में दूसरी बार आपको या आपके किसी अपने को उस कारण की वजह से वही समस्या कभी आने ही ना पाए। और यही आज का one minute wisdom है। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे सभी के साथ शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों, क्योंकि इस एक मिनट की वीडियो को बनाने में मुझे कई बार घंटों लगते हैं, और जब आप शेयर करेंगे तो मेरी मेहनत ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाएगी। तो अब आप वीडियो को शेयर करिए और अपना प्यार मुझे देते रहिए। Thank you very much.